इस वीडियो में हम वाशिंग मशीन के ड्रायर जो कि जाम हो जाए और नहीं चले तो कई बार बहुत सिंपल छोटा सा ही फॉल्ट होता है, जिसको आप अपने घर पर ही अपने वाशिंग मशीन की ड्रायर को खुद से ठीक कर सकते हो। इसके लिए ये वीडियो बनाए हैं। चलिए देखते हैं क्या होते हैं कई बार प्रॉब्लम। ये देखिए, ये है हमारा वाशिंग मशीन और ये है इसके ड्रायर वाले पार्ट। ये देखिए फ्रेंड, और ये है ड्रायर वाला ड्रम। कई बार ऐसा होता है कि वाशिंग मशीन के ड्रायर को बहुत दिनों तक यूज नहीं करते हैं तो इसके जो नीचे मोटर और फुल्ली लगे होते हैं उसमें थोड़ी सी नमी आने के कारण और जंक लग जाता है तो ड्रायर सिंपल जाम हो जाते हैं, जिसको आप अपने ही घर पर खुद से अपने हाथों से ये जो ड्रायर वाले ड्रम होते हैं उसको इस तरीके से पकड़कर थोड़ा सा ताकत लगाकर फ्रेंड आप घुमाएंगे, ऐसे ऐसे करके उल्टा या सीधा करके ये जो ड्रायर के ड्रम होते हैं उसको घुमाएं तो इसके नीचे जो मोटर फुल्ली वगैरह में थोड़ी सी जंक लगने के कारण ये जो ड्रायर का ड्रम होता है वो जाम हो जाता है, जिसको आप सिंपल ड्रायर के ड्रम को थोड़ा सा ताकत लगाकर घुमाएंगे तो ये जो ड्रम है वो फ्री हो जाते हैं। फिर उसके बाद आपके वाशिंग मशीन की ड्रायर चलने लगेगा। अगर नहीं हुआ फिर भी तो आप इस वाशिंग मशीन के पीछे की साइड चलेंगे। ये देखिए, इसके पीछे बैक कवर होते हैं, तो यहाँ पर आपको जरूरत पड़ेगा एक पेचकस का, जो कि इसमें छोटे-छोटे स्क्रू लगे होते हैं जिसे आप पेचकस की मदद से खोल सकते हो। खोलने के बाद ये कवर कुछ तरीके से खींचकर निकालो। अब यहाँ पर आप ध्यान देंगे, ये वाला जो रस्सी दिख रहा है ये ब्रेक तार बोल सकते हैं, ब्रेक वायर भी बोलते हैं फ्रेंड। ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूं, ये वाशिंग मशीन का ब्रेक वायर है, कई बार टूट जाता है तो ये ब्रेक जाम हो जाते हैं। अगर आपके मशीन में ये तार नहीं टूटे हैं तो सिंपल जंक लगने के कारण जाम होते हैं, और टूट गया है तो इस तार को आप खींचकर बांध सकते हो। उसके बाद इसके पीछे वाली कवर लगा देना। अब फिर यहाँ पर देखते हैं ये जो ड्रम होते हैं उसको सिंपल हाथ से घुमाने से ही फ्री हो जाते हैं। तो आपको अपने वॉशिंग जाकर खोलने की जरूरत भी नहीं पड़ेगा। सिंपल छोटे सी फॉल्ट कई बार मिलते हैं जिसको खुद से ठीक कर सकोगे। ये वीडियो आपके लिए यूजफुल फायदेमंद होगा तो आगे लोगों को भी शेयर करना। हम फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।